हाथ में हुनर हो तो करिश्मा दिखाने में ज्यादा वक्त नहीं लगता कुछ ऐसा ही हुनर दिखाया है एक बेमिसाल कारिगर ने जिसने तयार कर दी है पानी से चलने वाली एक कार कमाल के कारिगर का निया कारनामा सूरत से निकली पानी से चलने वाली कार हैरान रह गए वैक्यानिक पानी पानी हो गया पेट्रोल नाम पुल्शोत्म पेपलानी और पेशे से मकैनिक लेकिन इसके बावजूर वो कर डाला जिस पर अब वैक्यानिक भी हैरान है इस शक्स के पास है पानी को पेट्रोल बनने की ताकर इस शक्स ने पानी से चला दी है कार सूरत के कतारगाओं एलाके में मोटर गराज चलाने वाले पुर्शुत्तम फिपलानी ने पानी से कार दड़ाने का फॉर्मूला तयार करके लोगों को हैरत में डाल दिया है इनके इस नए अविश्कार ने लोगों को चौंका दिया है जी हाँ, सूरत की सड़ों पर फर्राटा भरती ये कार कोई आम नहीं है ये कार पेट्रोल, डीजल ये सीनजी से नहीं, बलकि पानी से चल रही है जो कि एक लीटर पानी से सत्तर किलोमीटर तक चलती है पीने के पानी के अलावा समुत्र के पानी में ज्यादा माइलेश देती है ये और इससे निकलने वाले धुए से प्रदूशन भी नहीं फैलता यानि आम के आम और गुठलियों के दाम और इससे पेट्रोल के बढ़ते दामों से उकता चुके लोगों को भी राहत मिल चुकी है पानी से चलने वाली इस कार में पहले हाइड्रोजन किट बैठानी पड़ती है जिसके चलते ये कार पानी से चलती है लिहादा आप पुर्शोत्तम ने इसकी पेटेंट बना कर मंजूरी के लिए राज्य सरकार और केंदर सरकार को परिशन के लिए भेज दिया है और अगर इसे अनुमती मिल गई तो ये देश के सड़तों पर फर्राटे भर सकेगी बेरहाल पानी से चलने वाली इसकार से पेट्रोल और डिजल की हपत तो कम होगी ही जिसकी वज़े से लोगों को महगाई के बोज से काफी हद तक छुटकारा मिलेगा इस समय सूरत से फिर्टेश पटे